ओम श्री गुरुभ्यो नमः। Vedanta Guruji चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम लेंगे QnA यानी question and answer session. Just to remind you और just to inform you, next month का जो QnA होगा वो यूथ को एड्रेस करते हुए होगा, यानी यूथ के या यंगस्टर्स के या स्टूडेंट्स के क्या क्वेश्चंस हैं। तो अगर आपके पास या आपके कोई ऐसे सवाल हैं तो आप हमसे पूछ सकते हैं अगस्त मंथ के एंड तक। So before we start today's session, let's pray. Om Sahana भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ओम शांति शांति शांति। ओम तत्सत। सो हमारा पहला क्वेश्चन है, भगवान के प्रति आसक्ति कैसे उत्पन्न होगी? ये जिशान जी का क्वेश्चन है, उनके भी कई क्वेश्चंस हैं। भगवान के प्रति आसक्ति कैसे उत्पन्न होगी? सबसे पहले तो भगवान के प्रति आसक्ति नहीं कहते, आसक्ति में सेल्फिशनेस होता है, स्वार्थ होता है। आसक्ति जैसे आप भोग की वस्तुएं हैं, लोग हैं, ये जो जगत से रिलेटेड जो वस्तुएं और हैं उनके प्रति आसक्त आप हो सकते हो। लेकिन भगवान के प्रति हम जब बात करते हैं तो हम कहते हैं लगन है क्या, ईश्वर के प्रति लगन को डेवलप करना है, तो वो हम कैसे करें? कोई भी लगन है या कोई भी आसक्ति है, आप कैसे डेवलप करते हो या वो कैसे डेवलप होती है आपकी आसक्ति? आपको जब ऐसा लगता है कि वो वस्तु मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण है और मुझसे छूटनी नहीं चाहिए वो वस्तु, तो आप उससे आसक्त हो गए। वो व्यक्ति मुझे खुशी देता है तो आप उस व्यक्ति से आसक्त हो गए, वस्तु से आसक्त हो गए, उस परिस्थिति से आसक्त हो गए, क्योंकि आपको लगता है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है। तो वैसे ही जब आपको ये लगेगा ईश्वर की महत्वता क्या है, तब आपके अंदर वो लगन भी जागेगी कि भाई मुझे तो ईश्वर को पाना है। So you need to know the value of Ishwara. आपको ये जानना जरूरी है कि ईश्वर की वैल्यू क्या, इंपॉर्टेंस क्या, उसकी महत्वता क्या है। जब ये अवेयरनेस आता है कि ईश्वर क्या है, ईश्वर के बिना यहां कुछ भी संभव नहीं है। तो ये अवेयरनेस जब आता है तब आप ईश्वर के प्रति आपकी लगन बढ़ती है। अब ये जो अवेयरनेस है ये अलग-अलग लोगों का अलग-अलग लेवल पे होता है। जैसे जो बहुत ही ग्रॉस पीपल है, ग्रॉस यानी जिनकी भावनाएं या भक्ति, अ, सरफेस लेवल पे है, जो ज्यादा गहरी नहीं है, तो उनके लिए चाहिए बड़ा आश्चर्यचकित करने वाला चमत्कार। तो ऐसे लोग जब चमत्कार को देखते हैं तब कहते हैं वाह। और या जब वो हिमालय पे जाते हैं या नाइग्रा फॉल्स देखते हैं, वाह, the vastness of this creation, कितना वृहत, कितना सुंदर, कितना खूबसूरत बनाया ईश्वर ने, ये ईश्वर की सृष्टि कितनी खूबसूरत है। जब आप हिमालय, नाइग्रा फॉल जैसी बड़े-बड़े स्थानों पे जाते हैं तब जाके उनको एहसास होता है कि ईश्वर है। लेकिन जो थोड़ा और मैच्योर्ड पर्सन है, जब वो देखता है कि किस तरह से मौसम बदल रहे हैं, गर्मी के बाद बारिश, बारिश के बाद विंटर, विंटर के बाद फिर गर्मी, कितना मेटिकुलसली बदल रहा है, किस तरह से सनराइज हो रहा है, सूर्योदय है, सूर्यास्त हो रहा है, मेटिकुलसली एक पर्टिकुलर टाइम पे, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में, और सीजन के हिसाब से वो भी बदलता रहता है, लेकिन वो मेटिकुलस है, सब कुछ निश्चित है वो कि ये होगा, सूर्योदय हुआ है, सूर्यास्त होगा। ऐसा नहीं कि भगवान कहेंगे, सूर्य भगवान कहेंगे आज एक घंटे ज्यादा आराम कर लेता हूं मैं, नहीं, मेटिकुलसली सारे काम चल रहे हैं यहाँ पे। फिर जो थोड़ा और इवॉल्व पर्सन है वो ये देखेगा, अपने आसपास के जीवों को देखता है, उसे सूर्योदय सूर्यास्त का वेट करने की जरूरत नहीं है, आसपास में जीवों को देखता है, कितनी वैरायटीज है, कुत्ते हैं, बिल्ली है, कौवा है, चिड़िया है, तोते हैं, मैना है, इंसेक्ट्स हैं, कोरोना वायरस है, क्या बनाया है भगवान ने, कैसे बनाया है ये सब, आश्चर्य आश्चर्य। फिर थोड़ा जो और मैच्योर्ड पर्सन है वो ये देखता है कि मैं केला कितनी अच्छी नाइसली पैक किया ये केले को, ये केला, peel the bananas, enjoy it, oranges है, पील करो, कितनी अच्छी स्किन है उसको, आप पील करो, आप एंजॉय करो, इतनी अच्छी packing, even China can't make it, और इतना जूसी कैसे बनाया। और ये नारियल खारे समंदर के खारे पानी पे ये इतना मीठा पानी कैसे आया? ये आश्चर्य, आश्चर्य, ये भगवान की ग्रेटनेस है। देन जो थोड़े और इवॉल्व पर्सन है और मैच्योर पर्सन है, वो ये कहेंगे मैं देख पा रहा हूं, मैं आपको सुन पा रहा हूं, मैं स्पर्श का ज्ञान है मुझे, मैं महसूस कर पा रहा हूं अपने हृदय में, अपने माइंड में मैं फील कर सकता हूं इमोशंस को, सुख को, दुख को, मैं सोच सकता हूं, आइडियाज है मेरे पास, मुझ में क्रिएटिविटी है। ये किसने दिया? ईश्वर ने। जब ये अवेयरनेस बढ़ता है तो धीरे-धीरे आपका इंपॉर्टेंस टुवर्ड्स ईश्वर ऑल्सो बढ़ता जाता है। फिर ये लॉ ऑफ कर्मा, हर कर्म का अपना एक फल होता है, तो हर कर्म का एक निश्चित फल या निश्चित रूप से उसको उसका अंजाम मिलता ही है। तो ये कैसे संभव है? कौन दे रहा है ये सब फल? ये जगत कितना मेटिकुलसली फॉर्म हुआ है, ये ईश्वर कितना इंटेलिजेंट है और कितना इंटेलिजेंटली ये सारा क्रिएशन को मेंटेन कर रहा है। सो, अगर ये सारे नियम हैं, then there is a नियंता, वो ईश्वर है। एंड बिना ईश्वर के ये सब कुछ भी काम नहीं कर सकता। पानी में रहकर आप मगरमच्छ से बैर कर सकते हो, लेकिन पानी में रहकर पानी से बैर नहीं कर सकते। वैसे ही ये ईश्वर सृष्टि है, आप ईश्वर सृष्टि में रहकर ईश्वर से बैर या ईश्वर से अनजान कैसे रह सकते भला? यहाँ जो कुछ भी है वो सब ईश्वर ही है। सो जब आप ये इंपॉर्टेंस को समझते हैं कि यहाँ जो कुछ भी इंपॉर्टेंस है, जो कुछ भी है वो ईश्वर ही है, तो ऑटोमेटिकली आपके अंदर वो लगन बढ़ती है, आप अपने जीवन में ईश्वर को लेकर आते हैं। अब इनका एक, जिशान जी का एक और क्वेश्चन है, अपने कर्म को भगवान को कैसे अर्पण करें? हम हमेशा कहते हैं, खासतौर पे कर्म योग में हम हमेशा कहते हैं कर्म को अर्पित करो। सो कर्म योग क्या है, सबसे पहले उसको समझ लेते हैं। ईश्वर अर्पण भाव से आपको कर्म करना, ये मेरा जो भी कर्म है वो ईश्वर को समर्पित है।
और जब ईश्वर को समर्पित किया, इसका जो कुछ भी रिजल्ट मिला वो ईश्वर का प्रसाद है मेरे लिए। तो फलम जो है वो ईश्वर का प्रसाद है। मेरा जो कर्म मैंने किया वो ईश्वर को समर्पित है। इस भाव से जब आप कर्म करते हैं तो वो कर्म कर्म योग कहलाता है। सो केवल कर्म करना कर्म योग नहीं है, लेकिन इस भावना का होना, ईश्वर का होना कि यहाँ जो कुछ भी है वो ईश्वर को समर्पित है और जो कुछ भी मुझे मिलता है वो ईश्वर का प्रसाद है, इस भाव से करना ये कर्मयोग है। अब ईश्वर को समर्पित हम कैसे करें, अर्पण कैसे करें? तो सबसे पहले फलम, जो हमारा कर्म फलम है उसको समर्पित करना है। उसके प्रति वैराग्यम का भाव होना चाहिए या समर्पण का भाव होना चाहिए। वो कैसे हो? जो कुछ भी मुझे मिलता है, अच्छा या बुरा, मेरे कर्मों का जो फल मुझे मिलता है बिना किसी मुड़मुड़ के, यानी बिना किसी शिकायत के, कंप्लेंट के या ग्रम्बलिंग के, मैं उसे सहज भाव से खुशी खुशी मैं उसे स्वीकार करता हूं ईश्वर के प्रसाद के रूप में। भले ही वो मुझे कम मिला, ज्यादा मिला, अच्छा मिला, नहीं मिला, डजंट मैटर, मगर मैं उसे स्वीकार करता हूं। ये है ईश्वर फलम भावना से कर्म फल को एक्सेप्ट करना। तो शुरुआत होती है यहां से। जब तक आपके अंदर प्रसाद बुद्धि नहीं है तो ईश्वर अर्पण भाव भी संभव नहीं है। प्रसाद बुद्धि is also अर्पण भाव, ओके, क्योंकि हमने यहाँ पे फल को अर्पित कर दिया है, समर्पित कर दिया है और प्रसाद के रूप में एक्सेप्ट कर लिया। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप अच्छा फल पाने के लिए कोई कोशिश नहीं कर रहे, आप अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं अच्छे से अच्छा फल पाने के लिए, लेकिन उसके बाद में, आपके कर्म के बाद में जो कुछ आपको मिला, एक्सेप्ट it. लेकिन होता क्या है कि हम कोई भी कार्य करते हैं तो क्यों करते हैं? पैसा चाहिए, name, fame, power, position, wealth, ये सब हमें कुछ चाहिए और इसलिए हम कोई भी काम करते हैं। बट कर्मयोग क्या कहता है कि आप ये काम करो, लेकिन मैं या मेरे लिए नहीं, बट ये मेरा कर्तव्य कर्म है, ये मेरा ऑब्लिगेशन है, ये मेरा स्वकर्म है, स्वधर्म है, इसलिए मुझे करना है और मैं कर रहा हूं। मजबूरी नहीं है, it is not मैं मजबूर हूं, नहीं, ये मेरा स्वधर्म है। मुझे सौभाग्य प्राप्त हुआ है कि मेरे अंदर ये कैपेसिटी है, मेरी ये क्वालिटीज है और मुझे ये मौका मिला है सर्व करने का, तो मैं ये सर्व करूं। इस भाव से आपको कर्म करना है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, आप जब किसी कंपनी में काम करते हैं, कंपनी आपको पेमेंट करती है, तो क्या कंपनी का जो ओनर है खुद आपको पे करता है? नहीं, जो उनका कैशियर है, अकाउंटेंट है वगैरह, उनके माध्यम से आपको पेमेंट आता है या पेमेंट जनरेट होता है। आजकल क्योंकि डिजिटल पेमेंट है, सो उनके माध्यम से वहां से पेमेंट जनरेट होता है। अगर आपको कुछ इश्यूज हैं तो आप अकाउंट्स डिपार्टमेंट में जाके बात करते हो। क्या अकाउंट्स डिपार्टमेंट अपनी जेब से दे रहा है? नहीं। क्या ये उनका अपना पैसा है? नहीं। क्या ये उनका और आपका पर्सनल कुछ प्रॉब्लम या इश्यू है, ऐसा कुछ? नहीं। वो अपना काम कर रहे हैं, उनका काम है आपका पेमेंट करना, वो आपको पेमेंट कर रहे हैं on behalf of the company. There is a company, there is a owner, there is a employee, you, and there is another employee, accountant. जो अकाउंटेंट है वो अपना काम कर रहा है, ओनर है वो साक्षी भाव से बैठा अपना काम कर रहा है वो, और कंपनी चल रही है। आप क्यों काम कर रहे हो वहां पे? कंपनी के लिए कर रहे हो? नहीं, आप काम कर रहे हो अपने परिवार निर्वाह के लिए, अपने परिवार का पालन पोषण भरण पोषण करने के लिए आप वहां पे काम कर रहे हो। अब इस एटीट्यूड को शिफ्ट करना है, काम नहीं बदलना है, कॉग्निटिवली इस एटीट्यूड को शिफ्ट करना है। आज मैं जो काम मेरे लिए कर रहा हूं, काम वही है, मैं कंपनी को समर्पित करते हुए मैं करूं। तो आपने मैं से यहां कंपनी को लिया है, कंपनी को आपने समर्पित किया, काम वही है, पेमेंट वही है, समर्पण का भाव बदल गया। फिर उसके बाद में इस कंपनी की ग्रोथ से मेरी कंट्री की ग्रोथ होती है। तो आपने अपना कर्म किसको समर्पित किया? कंट्री को। फिर इस कंट्री की ग्रोथ से पूरे ह्यूमैनिटी की ग्रोथ हो रही है। आपने अपना कर्म किया समर्पित पूरे विश्व को, लेकिन ये पूरा ब्रह्मांड ईश्वर की सृष्टि है और यहां धर्म चलता है। धर्म यानी सबका अपना अपना स्वधर्म है, अपना अपना स्वकर्म है, और जो इस स्वधर्म या स्वकर्म के अनुसार कार्य नहीं करता है वो ईश्वर के विरुद्ध जाके कार्य करता है, और जो स्वधर्म का पालन करता है वो ईश्वर के साथ ईश्वर के लिए कार्य करता है, वो कार्य ईश्वर को समर्पित है।
तो अब आप जो कंपनी में काम कर रहे हो वो परिवार के लिए नहीं है, कंपनी के लिए नहीं है वो कार्य आपका, वो कंट्री के लिए भी नहीं है, पूरे विश्व के लिए भी नहीं है, वो ईश्वर को समर्पित कार्य है, क्योंकि वो आपका स्वधर्म है, स्वकर्म है। इस भाव से जब आप कर्म करते हो तो ये है समर्पण का भाव। और जब आप फैमिली के लिए काम करते हैं तो पूरी फैमिली का सपोर्ट मिलता है। जब आप कंपनी के लिए काम करते हैं तो पूरी कंपनी का सपोर्ट आपको मिलता है। जब आप ह्यूमैनिटी के लिए काम करते हैं, ह्यूमैनिटी का सपोर्ट आपको मिलता है। उतने लेवल पे काम वही है, पेमेंट वही है, लेकिन उस लेवल पे आपको सपोर्ट मिलता है। जब आप ईश्वर के लिए काम करते हो तो ईश्वर का सपोर्ट आपको मिलता है। तो जब आप कार्य करो तो इस भाव से कार्य करो कि ये ईश्वर की सृष्टि है और ये मेरा स्वकर्म है, इसका मुझे पालन करना है और ईश्वर को समर्पित करना है। अब ईश्वर का पेमेंट सिस्टम कैसा है? क्या वो मंथली पेमेंट देंगे? उनका अपना हिसाब किताब है। वो क्या कोई फिक्स अमाउंट है कि हर महीने आपको ये फिक्स अमाउंट मिलेगा और हर एवरी ईयर आपको इतना परसेंट इंक्रीमेंट मिलेगा? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये सब डिपेंड करता है आपके कर्म के ऊपर, किस भाव से आप कर्म करते हो उस भाव से आपको पेमेंट मिलता है। ये थोड़ी सी सटल बात है। जिस भाव से आप कर्म करते हो उस भाव से आपको पेमेंट मिलता है। कोई जरूरी नहीं है पैसे के रूप में, अच्छे दोस्तों के रूप में, अच्छे गाइड के रूप में, मेंटोर है, गाइड है, अच्छे लोगों के रूप में, अच्छे पार्टनर के रूप में, अच्छी शिक्षा के रूप में, अच्छे पेरेंटेज के रूप में, अच्छे जॉब के रूप में, किसी भी रूप से आपको किसी भी फॉर्म में ईश्वर का पेमेंट आपको मिल जाएगा time to time. You don't have to bother about it, कि क्योंकि उसका, ईश्वर का अपना टाइम है, अपना मेथड है पेमेंट का, अपनी करेंसी है उसकी। So you need not bother about that, you will get it. इसलिए हम कहते हैं ईश्वर अर्पण भाव से अपने कार्य को समर्पित करो ईश्वर को। सो ये होता है ग्रॉस से सटलर लेवल पे। और आप किसी भी क्षेत्र में आप काम करते हो, अगर आप जॉब करते हो तो मैंने अभी आपको बताया कि कैसे आप समर्पित कर सकते हैं। लेकिन जो हाउसवाइफ है उसके लिए भी यही प्रिंसिपल है, मैं मेरे बच्चों के लिए, परिवार के लिए काम कर रही हूं। नहीं।
ये परिवार लोकहित के लिए है, लोकहित के लिए कार्य करना ये मेरा स्वकर्म है, मुझे सौभाग्य प्राप्त हुआ कि ये मेरा स्वधर्म दिया, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी मुझे मिली है, let me do it whole heartedly. तब आप पूरी तरह से अपने आप को समर्पित करते हो ईश्वर को। एंड बिलीव मी, ईश्वर का पेमेंट जरूर मिलता है आपको, और अपने समय पे, सही समय पे आपको वो मिलता ही मिलता है। ये जो प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज हैं या पब्लिक कंपनी या गवर्नमेंट जॉब है, ये कंपनी बंद हो सकती है, ये जॉब आपका कभी भी जा सकता है, लेकिन ईश्वर की कंपनी कभी बंद नहीं हो सकती, कभी उसमें नुकसान नहीं हो सकता, वो हमेशा फलती फूलती रहेगी। So better to work for that company जिसका ओनर भगवान है। ऋषि लोग इतने साल तपस्या करते हैं, भगवान के दर्शन नहीं हो पाते, लेकिन बालक ध्रुव को इतने कम समय में भगवान के दर्शन की प्राप्ति कैसे हो गई? कि भाई जो इतने सालों से तपस कर रहे हैं उनको भगवान के दर्शन नहीं हुए, और बालक ध्रुव छोटी सी उम्र में उसको भगवान के दर्शन हो गए, ऐसे कैसे संभव है? सबसे पहले ये एक जो मिथ है कि भगवान आके साकार रूप में आपको दर्शन देंगे तब आपको मोक्ष मिलेगा, ये बिल्कुल गलत है। सो दर्शन यानी आपकी आंखों का दर्शन नहीं है, ये ये बौद्धिक रूप से, ये आपके ज्ञान चक्षु के माध्यम से आपको दर्शन होते हैं। इन द सेंस आपको नॉलेज प्राप्त हो जाता है, what is God, what is Ishwara, who am I, ये आपको नॉलेज जब मिल जाता है then you gain this knowledge. और ये नॉलेज जो ज्ञानी ऋषि मुनि है उनके पास है। अब बात आती है कि कई लोग हैं जो आज भी तपस कर रहे हैं मोक्ष हासिल करने के लिए, जबकि बालक ध्रुव जो है इतनी छोटी सी उम्र में उसने ये हासिल कर लिया, ऐसे कैसे हो सकता है भला? फिलोसॉफिकली आपकी फिजिकल एज डजंट मैटर, आप कितने साल के बच्चे हो, बड़े हो, बूढ़े हो, doesn't matter. What matter is your spiritual age. ये पांच साल का बच्चा हो सकता है, अगर स्पिरिचुअल एज मैक्सिमम अगर हम हंड्रेड इयर्स की समझे तो ये पांच साल का बच्चा हो सकता है 99 इयर्स ओल्ड है, और जो 90 इयर्स ओल्ड बच्चा पर्सन है, जो साधु है, जो इतने सालों से तपस कर रहा है, हो सकता है उसकी उम्र पचास साल, पांच साल, बीस साल हो सकती है। So physical age really doesn't matter, ये आपकी स्पिरिचुअल एज दैट मैटर। अब ये स्पिरिचुअल एज किस पे डिपेंड करती है? क्योंकि philosophically Vedantic point of view से There is a continuity of life. Life आपकी चलती रहती है, मरने के बाद भी लाइफ कंटिन्यू रहती है। ये शरीर आपका चला जाता है, आप दूसरा शरीर धारण करते हो, मगर ये लाइफ कंटिन्यू रहती है। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे ये सिम कार्ड आपका चलता रहता है, पुराना फोन आपने छोड़ दिया, नया फोन आपने ले लिया, और ये शरीर बदलता रहता है और ये लाइफ चलती रहती है। और ध्रुव के पास में उसके पूर्व जन्म के संस्कार थे, जैसे भगवत गीता में भी भगवान कहते हैं, या अर्जुन का ये सवाल था कि मान लो कि मैं ये सब काम तो कर रहा हूं, लेकिन बीच रास्ते पे ही मुझे सफलता मिली नहीं और मेरी मृत्यु हो जाती है तो क्या? तो भगवान कहते हैं you will be born in the house of a yogi. आप योगी के घर में पैदा होंगे या श्रीमंत के घर में पैदा होंगे। यानी इन शॉर्ट, जो कुछ आपने कर्म किया है उसका फल आपको मिलेगा अगले जन्म में। आपका जो जन्म है ऐसे स्थान पे होगा जो आपकी आगे की जर्नी के लिए सहायक है। सो लाइफ कंटिन्यूस। और ये ध्रुव का पूर्व जन्म संस्कार है जिसकी वजह से बाल्य अवस्था में ही उसे ये मोक्ष की प्राप्ति हो गई, जिसे पर्सोनिफाई किया गया। या ये आफ्टर ऑल ये सब पुराणास की स्टोरीज हैं, और ये कहानियों का मेन पर्पस ही यही है कि आप किस उम्र में हो, लेकिन आपको मोक्ष किसी भी उम्र में मिल सकता है, डिपेंडिंग अपॉन कि आपके पूर्व संस्कार कैसे हैं। सो, इसी के साथ हम कंक्लूड करते हैं आज का ये सेशन। और एक रिमाइंडर अगेन कि नेक्स्ट मंथ जो होगा वो हम कोशिश करेंगे यूथ के पॉइंट ऑफ व्यू से बताने की, या यूथ से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आंसर हैं उसका हम उत्तर देने का प्रयत्न करेंगे। यूथ से रिलेटेड या स्टूडेंट से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो सकते हैं, जैसे कंसंट्रेशन को लेकर के, स्टडीज को लेकर के, जॉब को लेकर के, फ्यूचर को लेकर के, या रिलेशनशिप को लेकर के, या इस तरह के कोई भी आपके प्रश्न हैं तो आप या आपके कोई दोस्त, मित्र, सगे संबंधी जो हैं जिनको ये क्वेश्चन है, तो वो हमारे किसी भी वीडियो के नीचे कमेंट करके आप क्वेश्चन दे सकते हैं। Please send it by the last Sunday of the month of this month. और अगर भविष्य में ऐसे और भी क्वेश्चन आते हैं तो हम रेगुलरली यूथ के लिए अलग से एक सेशन लेंगे question and answer का। सो कंक्लूड करते हैं विद the prayer. ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति। ओम तत्सत।